हाय गाइस तो आज हम बनाएँगे विदाउट ओवन डेगची पिज़्ज़ा। तो पिज़्ज़ा बनाने के लिए हम लेंगे 250 ग्राम्स ऑफ़ Maida half tablespoon sugar half tablespoon नमक। स्वाद अनुसार नमक ले सकते हैं आप। मैंने लिया था हाफ़ टेबल स्पून नमक और half tablespoon baking soda half tablespoon baking powder. अब हमें इसे अच्छे से गूंद लेना है। गूंद कर हम एक बाउल में इसे कवर करके रख लेंगे। हम इसे पॉलीथीन, फॉइल पॉलीथीन के मदद से इसे पूरा अच्छे से कवर कर लेंगे। एक डेगची में हमें खड़े नमक डालना है, उसे बारीक पे ढक्कन ढक कर हीट करने रख देना है। अब हम एक प्लेट ले लेंगे और प्लेट में हम ज़रा सा जस्ट वन और two drop of olive oil use करेंगे। अगर आपके पास olive ऑयल नहीं है तो आप कोई भी घर में जो तेल होगा आपके पास वो यूज़ कर सकते हो। olive ऑयल से बस टेस्ट थोड़ा पिज़्ज़ा में अच्छा आता है, थोड़ा सा अच्छा लगता है टेस्ट। बाकी अगर आपके पास नहीं है तो आप जो घर में तेल यूज़ करते हो वो भी ग्रीसिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। इसमें आपको थोड़ा सा ऑयल लगाना है प्लेट में और थोड़ा सा Maida उसके ऊपर छिड़कना है बस। उसके बाद Maida छिड़कने के बाद आपने जो डो बनाकर रखा है मैदे का बेस के लिए, वो आपने लेना है। अच्छे से देखिए हमारा जो डो है वो रेडी हो चुका है, वो थोड़ा सा फूल भी गया है, देख सकते हो आप, इतना सॉफ्ट है। आपको भी इसी तरीके से करना है, एकदम सॉफ्ट रहना चाहिए, हार्ड नहीं रहना चाहिए। जैसे हम रोटी का आटा गूंदते हैं वैसा नहीं रहना चाहिए। देखिए हमने ये olive ऑयल यूज़ किया है। अगर आपके पास olive ऑयल नहीं है तो आप मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हो। और हाँ, एक बात और, आप डो बनाने के टाइम पे जब आप आटा गूंदते हो उस समय भी आपको थोड़ा सा ऑयल या फिर बटर उसमें ऐड करना। और ये डो सिर्फ गर्म दूध में ही आपको गूंदना है। अगर आपके पास दूध नहीं है तो आप पानी से भी गूंद सकते हो। ये देखिए आटे को अच्छे से मल लीजिए, एकदम सॉफ्ट रहना चाहिए, ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं रहना चाहिए, एकदम सॉफ्ट रहना चाहिए। अब आपने ये प्लेट में रख लेना है और इसे हाथों की मदद से इसको रोटी के तरह बेल लेना है। आपको इसे ज़रा भी ये नहीं करना है, मीन्स हार्ड नहीं करना है, आपको डो एकदम सॉफ्ट रखना है। अभी हमने इसे अच्छे से अपने हाथों की मदद से फैला लेना है। एक पिज़्ज़ा का जैसा बेस होता है स्मॉल पिज़्ज़ा का, तो उसी तरीके से हमें इसे अच्छे से फैला देना है अपने प्लेट में। इसीलिए मैंने छोटी सी प्लेट ली थी, ज़्यादा बड़ी प्लेट नहीं ली थी, ताकि वो मेरी डेगची में भी आ सके अच्छे से। तो आपने इसे हाथों की मदद से अच्छे से फैला देना। आप देख सकते हो मेरा जो बेस है वो कितना सॉफ्ट है। ये ज़रा भी हार्ड नहीं अगर आप रोटी की तरह अगर आटा गूंदोगे तो फिर ये अच्छे से बेस नहीं रेडी होगा। तो इसीलिए आपको आटा अच्छे से सॉफ्ट लेना है और आपने हाथों में तेल लगा के उस पर उसको अच्छे से फैला देना है। ये देखिए, जैसे कि मैंने किया है, इसको अच्छे से बेस को फैला दिया है। मैंने थोड़ा सा पतला बेस लिया है, मुझे थोड़ा सा क्रिस्पी पसंद है इसलिए। अभी आपने एक फोक की मदद से इसमें ऐसे होल बनाने हैं ताकि ये पिज़्ज़ा का जो बेस है अंदर तक हीट जा सके। हमारा पिज़्ज़ा अंदर से भी पकना चाहिए ना, अंदर से कच्चा नहीं रहना चाहिए, करेक्ट? तो इसीलिए मैंने उसे अच्छे से फोक की मदद से होल बना लिया है। आपने भी इसी तरीके से करना है, अच्छे से उसमें होल बना लीजिए ताकि हीट अंदर तक जा सके, हमारा पिज़्ज़ा जो है, जो बेस है वो कच्चा कच्चा ना लगे। ये देखिए, अभी हमारा बेस रेडी है। अब हम इसे गार्निश करेंगे। तो हमारे पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं था, जैसे कि मैं ये घर में ही इवनिंग स्नैक्स रेडी कर रही हूँ तो मेरे पास कोई सामान रेडी नहीं था, तो मैंने क्या किया है, इसमें सिर्फ टोमेटो केचप लिया है, इसमें one one spoon of Schezwan chutney add की है और इन दोनों को मिलाकर बेस पे लगा लिया है। मैंने मेयोनीज़ ऐड नहीं किया है क्योंकि मेयोनीज़ मेरे पास उस समय था नहीं। अगर आपके पास मेयोनीज़ है तो आप tomato ketchup, Schezwan chutney and mayonnaise, ये दोनों ही आप बेस पे लगा सकते हो। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने मेयोनीज़ नहीं लगाया है, बट ये बिलीव मी मेयोनीज़ के बगैर भी बहुत टेस्टी और बहुत यमी लग रहा था। आप चाहे तो मेयोनीज़ ऐड कर सकते हो। देखिए इसे बेस पे अच्छे से फैला लीजिए, आप चम्मच की मदद से अच्छे से फैला लीजिए, हमारे पूरे बेस पे लगना चाहिए। मैंने थोड़ा सा, मुझे लग रहा था शेज़वान चटनी एंड टोमेटो केचप थोड़ा सा कम है, तो मैंने इसीलिए सॉस एंड थोड़ा सा शेज़वान चटनी ऐड कर लिया था। और ये देखिए मेरा Marinated chicken है, ये ये पेशावरी चिकन टिक्का है। आप चाहिए तो मैं इसकी भी रेसिपी डाल दूँगी, आप अपने हिसाब से टॉपिंग्स डाल सकते हैं। इसमें मैंने पेशावरी टिक्का उसका टॉपिंग डाला था। और देखिए मैंने चिकन को अच्छे से क्रश कर लिया था और उसके बारीक बारीक टुकड़े करके मैंने अपने पिज़्ज़ा बेस पे डाल दिए हैं। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने भरपूर चिकन पिज़्ज़ा में डाला है क्योंकि मेरे हस्बैंड को वेजिटेबल्स पसंद नहीं है, तो मैंने वेजिटेबल्स की जगह सिर्फ और सिर्फ चिकन एंड अनियंस का यूज़ किया है। तो इसीलिए अगर आप चाहें तो अपने पसंद की टॉपिंग्स डाल सकते हो, उसमें कैप्सिकम एंड पनीर वगैरह भी ऐड कर सकते हो, बेबी कॉर्न ऐड कर सकते हो। बट मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है तो इसीलिए मैंने सिर्फ अनियंस यूज़ किया है उसमें और चिकन यूज़ किया है। आप चाहे तो मैं ये चिकन की रेसिपी भी डाल दूँगी।
ये पेशावरी नमकीन चिकन बनाया था मैंने, दोपहर में बनाया था मैंने, मैं उसी को इवनिंग स्नैक्स में रीयूज़ कर रही हूँ। वो काफ़ी ज़्यादा बच गया था तो मैंने वही चिकन जो Marinated chicken थी मेरी, वही मैंने ले ली है और मैं उसी से बना रही हूँ। आप चाहे तो फ्राई चिकन भी ले सकते हो, आप चाहिए तो ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट में बस स्टीर फ्राई करके भी चिकन यूज़ कर सकते हो। मैंने Onion देखिए, Onion लगा के मैंने इसे अच्छे से सजा दिया है। अब मैं इसमें cheddar cheese जो है वो ग्रेटर की मदद से इस पर ऐड कर रही हूँ। ये ग्रेटर की मदद से आप इसमें cheddar cheese, मोज़रेला चीज़ आप ऐड कर सकते हो। और जो मैंने जो अवन जो रेडी किया हुआ था, ये हीटेड अवन, वो मैंने चेक किया, उसमें से धुआं निकल रहा था, मैंने उस धुएँ को थोड़ा पास आउट होने दिया। उसके बाद मैंने जो अपना पिज़्ज़ा जो प्लेट था वो मैंने उस डेगची में रख दिया और उसे अच्छे से मिडल में रखिएगा ताकि जब आप निकालो तो आपके, और बहुत संभाल के रखिएगा आप लोग प्लीज़। अब ये देखिए मैंने इसे कवर करके रख दिया है। कम से कम 20 टू 25 मिनट्स तक इसे बारीक आंच पे आप पकने दीजिए। और ये देखिए हमारा पिज़्ज़ा बनके रेडी है। मैंने इसका बेस बहुत ही थिन रखा था, ये बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बना था और ऊपर से इसकी Topping बहुत ही लजीज लग रही थी।
Please do like, share, comment and subscribe to enjoy more such videos on my channel. Thank you.